हेलो गाइस, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। दोस्तों मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त यश। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं वर्ल्ड ऑफ टैंक्स BLITZ में tier ten American tank destroyer के बारे में, जो कि है T ten T one ten E four. जी हाँ दोस्तों, ई फोर ये एक ऐसा टैंक डिस्ट्रॉयर जो कि बहुत पावरफुल है अभी भी, और आने वाले अपडेट में ये और भी ज़्यादा अच्छा होने वाला है, और भी ज़्यादा पी बी आर फाइल्स के साथ आने वाला है, तो फिर देखने में भी ये बहुत सुंदर होने वाला है। तो दोस्तों आज हम इसी टैंक डिस्ट्रॉयर के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि ये टैंक डिस्ट्रॉयर कैसा है, आपको इसको ब्रांड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों बात कर लेते हैं T one ten E four के बारे में। तो फिर ये एक बहुत ही पॉपुलर टैंक डिस्ट्रॉयर गेम का इस समय चल रहा है इस करंट मेटा में, क्योंकि दोस्तों ये टैंक डिस्ट्रॉयर के पास है काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें। पहली बात तो इसका आर्मर सॉलिड है, बहुत अच्छा नहीं है, एकदम टॉप लेवल का तो नहीं है, लेकिन फिर भी सॉलिड है काफ़ी। और साथ साथ दोस्तों इसका मोबिलिटी अच्छा है, गन एक नंबर है, और ये टैंक डिस्ट्रॉयर बहुत ही पावरफुल परफॉर्म करता है। तो दोस्तों आइए बात कर लेते हैं इसी T one ten E four के हर एक स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो फिर देखिए दोस्तों, एमिंग टाइम 5.5 सेकेंड है, जो कि आपको लग रहा होगा थोड़ा ज़्यादा है, बट ये उतना ज़्यादा नहीं है दोस्तों, आपको फील उतना नहीं कराएगा ये। उसके बाद दोस्तों ये डिस्पर्शन है हंड्रेड मीटर पे पॉइंट थ्री सेवन फोर, जो कि ज़्यादा है। हाँ मतलब मैं ये नहीं कहूँगा, ये थोड़ा सा ख़राब है यहाँ पे, लेकिन फिर भी ऐसा बहुत ख़राब नहीं है क्योंकि एक्यूरेट है ये गन, मतलब बहुत ज़्यादा मिस करता नहीं आर एन का अच्छा रहता है। डैमेज पर मिनट यहाँ पे देखिए दोस्तों अट्ठाईस सौ के करीब है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन अच्छा है टैंक डिस्ट्रॉयर के हिसाब से। फिर उसके बाद दोस्तों आर्मर पेनिट्रेशन 275 स्टैंडर्ड और साथ ही साथ प्रीमियम शेल के साथ 365 पे बैठता है, जो कि अच्छा माना जाएगा। बहुत अच्छा नहीं है लेकिन बहुत ख़राब भी नहीं है। एवरेज डैमेज की बात करें दोस्तों तो देखिए 640 एवरेज डैमेज और साथ ही साथ जो प्रीमियम शेल है उसके साथ यहाँ पे 545 हो जाता है। और गन डिप्रेशन जो है वो भी यहाँ पे 6 डिग्री, जो कि कम है डेफिनेटली, बट ठीक है, आपको काम थोड़ा बहुत तो चलाना पड़ेगा ना कहीं ना कहीं पे, तो फिर ये रहता है। दोस्तों अब बात करें इसके इंजन की, तो फिर देखिए मैक्सिमम स्पीड यहाँ पे 35 किलोमीटर पर आवर और जो एवरेज स्पीड है 26, यानी कि बहुत अच्छा है। एक टैंक डिस्ट्रॉयर जो कि इतना आर्मर कैरी करता है उसके लिए एक बहुत अच्छा स्पीड है। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ई फोर के बारे में और भी दिया हुआ है यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें जो कि आप चेक कर लेते हैं, चेक कर सकते हैं। देखिए आप देखिए मैं आपको मेन बात बताता हूँ कि अगले अपडेट में क्या चेंज होने वाला है, जो कि 10.3 है। आप लोग सोच रहे होंगे कि 10.3 में क्या होने वाला है। तो फिर सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आ, कुछ बहुत बड़ा ऐसा मेजर चेंज नहीं होने वाला, सीधे सीधे बताता हूँ। मेजर चेंज कुछ ऐसा नहीं होने वाला है, सिंपल कुछ चीज़ें होंगी। पहली बात तो यहाँ पे जो शेल है यहाँ पे A P A P C R जो मैंने आपको बताया था, जो वॉर गेमिंग हर टैंक के साथ कर ही रहा है, उसको चेंज कर रहा है यहाँ पे। उसके बाद जो एक इंपॉर्टेंट है वो ये है कि टॉप स्पीड इसका बढ़ने वाला है। जी हाँ दोस्तों पैंतीस से ये होने वाला है थर्टी सेवन, तो फिर थर्टी सेवन होने के बाद ये टैंक और भी तेज़ एक्सेलरेट कर पाएगा, तो फिर काफ़ी अच्छा रहेगा ये। तो ये एक अच्छा चीज़ रहेगा, निकल के आएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे कुछ खास ऐसा चीज़ नहीं आ रहा जो कि बहुत बड़ा बात करने वाला हो तो फिर बस इतना ही था मेनली आप समझ सकते हैं। अब मैं आपको बता दूँ कि ये टैंक आखिर क्यों अच्छा है, मैं क्यों कहूँगा कि आप इसको ग्राइंड करिए। अब यहाँ पे दोस्तों आपके पास एक और ऑप्शन भी रहता है, वो ये है कि आप या तो यहाँ पे T one ten E four खरीद सकते हैं या तो T one ten E three खरीद सकते हैं। अब ई थ्री के बारे में मैं सेपरेट वैसे वीडियो बना दूंगा अगर आप कहेंगे मुझसे तो, लेकिन ई थ्री दोस्तों बहुत ज़्यादा आर्मर कैरी करता है, मतलब कि समझ लीजिए ई फोर से बहुत ज़्यादा आर्मर कैरी करता है ई थ्री, और ई थ्री को बहुत अच्छा आप समझ सकते हैं कि आर्मर वाइज है। इसका गन भी सॉलिड है, बाकी गन वन सब सेम है इसमें, लेकिन इसका आर्मर बहुत अच्छा है और डेफिनेटली आर्मर अच्छा होगा तो मोबिलिटी इसका काफ़ी कम हो जाता है। यहाँ पे मोबिलिटी आप देख सकते हैं इस टैंक का, जो कि काफ़ी कम रहता है, पैंतीस किलोमीटर दिखा रहा है, लेकिन कभी इतना जाता नहीं है क्योंकि एक्सेलरेशन इसका पावर टू वेट रेशियो कम है और एवरेज स्पीड भी सिर्फ बीस है, देख सकते हैं आप। तो फिर इतना तेज़ जाता ही नहीं है, तो इसका स्पीड डेफिनेटली कम है। तो आप लोग मुझसे पूछेंगे कि क्या आपको ई थ्री लेना चाहिए या तो ई फोर, तो मैं आपको लास्ट में बताता हूँ। पहले हम लोग चलते हैं दोस्तों यहाँ पे और बात कर लेते हैं आर्मर की। T one ten E four के आर्मर की पहले हम लोग बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये रहा T one ten E four जो कि हमारे सामने खड़ा हुआ है, और मैं इसको चेंज कर देता हूँ क्योंकि असल में पी सी वाले पे सेट हुआ है, तो मैं BLITZ वाले पे कर देता हूँ। ये थोड़ा देर में लोड हो जाएगा और फिर मैं यहाँ पे जाऊँगा और देखेंगे यहाँ पे हम टीयर टेन टैंक डिस्ट्रॉयर जो कि है अमेरिकन, और ये आ गया यहाँ पे ई फोर। तो देखिए दोस्तों ई फोर ये सामने खड़ा आपने, और ई फोर देख सकते हैं। पहली बात चीज़ सामने वाला प्लेट कितना ही ज़्यादा पावरफुल है, ये भी काफ़ी पावरफुल है, तीन सौ के ऊपर बैठता है। और ये सब ना क्योंकि एंगल पे है तो बाउंस आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि फ्रंट प्लेट के अपर प्लेट पे कोई आपको पेनिट्रेट नहीं कर पाएगा। उसके बाद दोस्तों लोअर प्लेट जो कि एक बड़ा डाउन साइड है। जी हाँ दोस्तों ये बड़ा डाउन साइड है क्योंकि ये काफ़ी बड़ा आप देख सकते हैं, काफ़ी मैसिव है, ये बड़ा सा है। और उसके साथ ही साथ ये जो नीचे का लोअर प्लेट है ना ये वीक भी है, आप देख सकते हैं दो सौ पचास, मतलब दो सौ पचास के ऊपर ये नहीं जाएगा, ये कुछ ऐसे ही सेट करता है। बट ये है कि ये थोड़ा सा अगर आप मान लीजिए एंगल एंगल पर आएँ तो कभी कभार आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे क्योंकि ये एंगल पर रहेगा तो फिर थोड़ा ऐसा बनाया स्ट्रक्चर इसका गोल सा थोड़ा सा, तो फिर आपको बाउंसेस देखने को मिल सकते हैं। लेकिन हाँ अगर आप सीधे हैं डेफिनेटली लोग आपको पेनिट्रेट कर पाएंगे। बाकी दोस्तों बात करें तो फिर कपूला, कपूला यहाँ पर 257 पे सेट करता है, कहीं कहीं 309 है, और मतलब बेसिकली ये लगभग लगभग 250 के आसपास ही रहता है। तो फिर लोग आपको प्रीमियम शेल अगर लोड करते हैं वो तो आराम से पेनिट्रेट कर देंगे। अब नॉर्मल शेल से तो दिक्कत हो सकता है, कभी कभार बाउंसर्स भी मिल सकते हैं आपको, लेकिन प्रीमियम शेल का आप शेल से आराम से पेनिट्रेट हो जाएगा आपको। यहाँ पे चीक की बात करें तो फिर टू थ्री सिक्सटी सेवन जो कि काफ़ी पावरफुल है, लेकिन जो ये एकदम पास वाला एरिया है यहाँ पे भी लोग प्रीमियम शेल से पेनिट्रेट कर सकते हैं। और बाकी दोस्तों साइड में कुछ आर्मर नहीं है इसके। पीछे बात करें तो फिर ये एक डाउन साइड है कि यहाँ पे जो ये इंजन डेक है ना, देखिए सिर्फ फोर्टी नाइन थर्टी नाइन पे बैठता है। तो फिर लोग यहाँ पे ना हाईली एक्सप्लोजिव शेल बहुत शूट करते हैं, जिसका ये ऐसे निकला हुआ पार्ट है इंजन डेक का, इस पर भी लोग हाईली एक्सप्लोजिव शूट करते हैं और यहाँ पे पेनिट्रेट कर देते हैं आराम से।
तो फिर हाँ आर्मर वाइज ये टैंक अच्छा है, लेकिन हाँ अगर एक बंदा जो कि अच्छा प्लेयर आपके सामने आ गया और वो जानता है कि आपकी ई ई फोर के उसको कैसे डील करना है तो फिर वो आपको पेनिट्रेट ज़रूर कर लेगा। बट ये है कि आपके पास क्योंकि गन अच्छा है और आपके पास बड़ा शॉट है छः सौ पचास छः सौ चालीस का अल्फ़ा डैमेज का तो फिर आप डेफिनेटली वो चीज़ कंसिडर कर सकते हैं अच्छा। बाकी इसका आर्मर उतना अच्छा नहीं है क्योंकि ई थ्री का आर्मर बहुत पावरफुल है। अब मैं ई थ्री का आर्मर इसमें नहीं दिखा रहा हूँ इस वीडियो में, अगर आप कहेंगे तो मैं अगला वीडियो इस पर बना देता हूँ, लेकिन ई थ्री का आर्मर डेफिनेटली इससे बहुत ज़्यादा, इससे दुगना आर्मर वो कैरी करता है। तो फिर और लेकिन इसमें जो दोस्तों देखिए, ये एक इसका जो बेनिफिशियल बेनिफिट है, वो ये है कि इसका जो ये है टैंक का जो टरेट है, वो यहाँ पे 90 डिग्री घूम जाता है। तो 90 डिग्री काफ़ी अच्छा रहता है और 90 डिग्री नहीं हाँ 180 डिग्री पूरा घूम जाता है यहाँ से यहाँ यहाँ से यहाँ। तो फिर 180 घूमता है तो फिर ये काफ़ी अच्छा निकल के आ जाता है और आपको काफ़ी हेल्प कर देगा। क्योंकि टरेट मूव करना ना लोग आपको यहाँ पे पीछे से फ्लैंक नहीं कर पाएँगे या तो कुछ ऐसा काम नहीं कर पाएँगे, सर्कल नहीं कर पाएँगे। अब दोस्तों चलिए हम लोग बात कर लेते हैं इसी टैंक की एक गेम में चल के और देखते हैं गेम में ये टैंक कैसा परफॉर्म करता है और क्या आपको इसको एक बार फिर से लेना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे हमारे रिप्ले में और देखते हैं कि इस रिप्ले में ई फोर आखिर क्या कर पाता है। तो फिलहाल देख सकते हैं काशीला का मैप है। काशीला का मैप आप जानते हैं कि टैंक डिस्ट्रॉयर्स को काफ़ी सूट करता है। तो फिर डेफिनेटली यहाँ पे हमारा ई फोर, हमारा बंदा, हमारा दोस्त जो है वो यहाँ पे बैठ करके स्पॉट करने की कोशिश करेगा किसी एनिमी हैवी टैंक को, और अगर कोई आता है तो फिर डेफिनेटली आराम से एक शॉट ले लेगा। यहाँ पे F V two one five भी स्पॉट हुआ, जिसको एक बहुत ही अच्छा शॉट देखा आपने, एक बहुत ही अच्छा शॉट यहाँ पे हमारे दोस्त ने लिया। तो फिर ये शॉट देखा आपने कितना आसानी से उसने ले लिया, वो एमिंग सर्कल वो सब कुछ कितना ही यहाँ पे इसका हैंडलिंग जो है गन का बेसिकली यहाँ पे कितना एक्यूरेट फील होता है इसका गन। तो फिर ये चीज़ आप देख सकते हैं। अब यहाँ से वो आगे मूव कर रहा है और क्योंकि वो आर्मर कैरी करता है, क्योंकि ये एक ऐसा टैंक है जो कि आर्मर कैरी करता है, तो फिर डेफिनेटली आप इस टैंक के साथ एकदम फ्रंट लाइन पे नहीं, लेकिन हाँ मिड लाइन पे जाके पुश कर सकते हैं, जो कि हमारा दोस्त यहाँ पे कर रहा है। एनिमी ई हंड्रेड ने यहाँ पे शेरिडन को ख़त्म कर दिया है और आप मैप पे देख के समझ सकते हैं कि सारे हैवी टैंक दूसरे साइड चले गए हैं, जो कि है लाइट टैंक के साइड। तो फिर यहाँ पे एक मूव, एक डिसीजन लेना पड़ेगा हमारे दोस्त को कि उसे जाना किधर है, क्या उसे इस तरफ जाना है या उस तरफ जाना है। तो फिर फिलहाल हमारा दोस्त यहाँ पे इस तरफ वेट कर रहा है F two one five B का, और क्योंकि उसकी सारी टीम भी इस तरफ है तो फिर डेफिनेटली वो अकेले उधर नहीं जाना चाहेगा। सामने वाला वीजर एक नंबर का नूब है, आप समझ सकते हैं देख करके ही, क्योंकि अगर वो हिल पे चढ़ा है तो डेफिनेटली वो एक नूब है। एक 675 डैमेज का एक बढ़िया सा शॉट यहाँ पे लिया हमारे दोस्त ने, और देखा आपने गन एक बार फिर से कितना अच्छा फील हुआ। यहाँ पे उसको ज़्यादा एम भी नहीं करना पड़ा और साथ ही साथ वो बड़ा अल्फ़ा, मज़ा आ जाता है वो बड़ा अल्फ़ा देख करके।
अभी सामने है टू वन फाइव बी ऑक्टोपस और हमारे दोस्तों पे शॉट लेना चाहता तो था बट नहीं नहीं, वो सही समय पे पीछे हट गया। अब हमारा दोस्त थोड़ा सा पुश कर रहा है क्योंकि उसकी टीम भी पूरी यहीं पर है तो फिर वो थोड़ा सा एग्रेसिव हो सकता है। जैसा मैंने आपको बताया कि ये एक ऐसा टैंक है जो कि फ्रंट लाइन पर नहीं, लेकिन मिड लाइन पे आप ज़रूर खेल सकते हैं। जैसा कि हमारे दोस्त इसमें आप देख सकते हैं मिड लाइन पे खेल रहा है, वो थोड़ा सा एग्रेसिव है लेकिन बिल्कुल ज़्यादा भी नहीं। अब स्टैंडर्ड भी सामने का पता नहीं क्या नूबड़ा है, बिल्कुल ही नूबड़ा है। आप किसी भी टैंक डिस्ट्रॉय के सामने ऐसे खड़ा हो रहना चाहेंगे ही नहीं, यानी कि आप समझ सकते होंगे कि स्टैंडर्ड भी नूब है। और एक बहुत ही बढ़िया एची शेल जो कि हाईली एक्सप्लोसिव के साथ यहाँ पे 900 डैमेज ले लिया, बहुत ही बढ़िया शॉट था वो तो। अब ये टू फाइव भी पीछे जा रहा है, एक और highly explosive, oh shit oh shit oh shit. ये वाला शॉट मतलब कि थोड़ा सा आरएनजी का भी खेल था, क्योंकि वो जो आरएनजी था ना उसने साथ नहीं दिया। हाल वैसे आप जानते होंगे डिस्पर्शन बहुत अच्छा नहीं है इस टैंक का, मैंने आपको बताया था, लेकिन हाँ आरएनजी साथ देता तो फिर वो उधर ना जाके इधर जा सकता था। अब वो स्टैंडर्ड बी का किस्मत एक बार फिर से ख़राब कि वो फिर से एक बार सामने ही आ गया रास्ते में। आ, लेकिन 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 सामने से आई थिंक हमारे दोस्त के ऊपर ई हंड्रेड ने शॉट लिया जो कि सात सौ का है, या तो वॉफल ने तो मैक्स रोल कर दिया होगा मे बी। तो फिर हाँ ये था। अभी हमारा दोस्त आधे हेल्थ पे बैठ गया यहाँ पे उस शॉट की वजह से, जो कि अनफॉर्चुनेट था डेफिनेटली। और उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा दोस्त ज़्यादा पुश नहीं कर रहा, उस तरफ नहीं गया अकेले, और वो इधर आकर के वीज़ट को ख़त्म करेगा अपने दो अपने टीममेट्स के साथ मिल करके। अभी यहाँ पे पुश कर रहा है हमारा दोस्त, और देखते क्या कर सकते हैं यहाँ पे। आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि जो उसका स्पीड है वो अच्छा है, लेकिन हाँ उतना अच्छा भी नहीं है। आप डेफिनेटली आर्मर कैरी करने वाले टैंक डिस्ट्रॉयर तो आप क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सामने देखिए ई फोर देखिए, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये। देखिए जो लोअर प्लेट, मैंने आपको लोअर प्लेट की बात बताई थी, लोअर प्लेट आप देख सकते हैं कितना बड़ा है और कितना इजी है पेनिट्रेट करने के लिए। ई फोर का ये एक प्रॉब्लम है जो कि ई थ्री के साथ भी है, मैं ये नहीं कहूँगा, लेकिन ई थ्री का कंपेरेटिवली थोड़ा और स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे एक बढ़िया सा मैक्स रोल 800 डैमेज का मिला हमारे दोस्त को, और सामने वाला ई फोर एफ के होने की वजह से लगभग लगभग ख़त्म ही है। एक और शॉट के साथ यहाँ पे ई फोर का खेल ख़त्म हो जाना चाहिए। चलिए कोई बात नहीं, हम जो हमारी टीम का ई सिक्स है, ई सिक्स ही था ना, आ, हाँ ई सिक्स उसको ख़त्म करता है। अब उसी के साथ साथ यहाँ पे हमारे दोस्त वापस मुड़ रहा है क्योंकि एनिमी टीम ज़रूर पीछे से ही आएगी, हमारे दोस्त को पता भी है, और एल टी वहाँ पर है जो कि हमारे एल टी से डील कर रहा है। और एल टी के पीछे हमारा दोस्त जा रहा है, देखते हैं क्या हो सकता है यहाँ पे इस मैच में। एल टी को ख़त्म, जी हाँ एल टी को ख़त्म कर दिया हमारे दोस्त ने। और सामने है इस समय एनिमी टीम का ई हंड्रेड, ई हंड्रेड वहाँ पे है बैठा हुआ, और टू वर्सेस फोर सिचुएशन है तो वैसे, लेकिन अभी भी कुछ कह नहीं सकते हैं क्योंकि ई हंड्रेड के पास आप जानते हैं काफ़ी ज़्यादा हिट पॉइंट और काफ़ी बड़े अल्फा अलग गन है। बट क्योंकि यहाँ पे पीछे से हमारी टीम के बंदों ने वॉफल को ख़त्म कर दिया, तो फिर अब तो ये आप समझ ही गए होंगे गारंटी विन ही है।
तो फिर हाँ हमारे दोस्त यहाँ पे आप पुश करें क्योंकि अब ना पुश करने की कोई वजह ही नहीं है। अब वो आराम से जाकर के ई हंड्रेड को फार्म कर सकता है, वो मर गया तब भी कोई बात नहीं, क्योंकि मैच तो वो ऑफकोर्स जीत ही गए हैं। तो फिर ई हंड्रेड स्पॉट होता है जो कि फुल हेल्थ है। ओ भाई फुल हेल्थ ई हंड्रेड मज़ा आ जाएगा हाँ दोस्त फार्म कर पाया तो। फाइव एटी थ्री का डैमेज जो कि थोड़ा सा लो रोल था बट कोई बात नहीं। यहाँ पे ई हंड्रेड को आप सभी लोग फार्म करेंगे। डेफिनेटली यहाँ पे मुझे लगता है ई हंड्रेड काफ़ी अनलक्की था कि उसको ऐसी टीम मिली, क्योंकि उसने अच्छा परफॉर्म किया और उसकी टीम ही ऐसी थी मतलब देख सकते थे वी जेड और वहाँ पे स्टैंडर्ड भी कहाँ पे बैठे हुए थे, ऊपर हिल पे। तो यहाँ पे एक और बढ़िया सा शॉट जो कि ई हंड्रेड के वीक स्पॉट पे हमारे दोस्त ने ले लिया। और क्या ई हंड्रेड यहाँ पे हमारे दोस्त को पेंट्रेट कर पाएगा या कि या नहीं? शायद शायद नहीं, लेकिन वो ई हंड्रेड कपूला पे देखिए, कपूला पे वो एम कर रहा था और कपूला पे ही उसने प्रीमियम शॉट के साथ यहाँ पे शॉट लेकर के हमारे दोस्त का खेल ख़त्म कर दिया। तो ये था एक प्रॉब्लम जो कि जो कि T one ten E four को फेस करना पड़ता है। हेलो गाइस, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त यश। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं वर्ल्ड ऑफ टैंक्स BLITZ में tier ten American tank destroyer के बारे में, जो कि है T ten T one ten E four. जी हाँ दोस्तों, ई फोर ये एक ऐसा टैंक डिस्ट्रॉयर जो कि बहुत पावरफुल है अभी भी, और आने वाले अपडेट में ये और भी ज़्यादा अच्छा होने वाला है और भी ज़्यादा पी बी आर फाइल्स के साथ आने वाला है, तो फिर देखने में भी ये बहुत सुंदर होने वाला है। तो दोस्तों आज हम इसी टैंक डिस्ट्रॉयर के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि ये टैंक डिस्ट्रॉयर कैसा है, आपको इसको ग्राइंड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों बात कर लेते हैं T one ten E four के बारे में। तो फिर ये एक बहुत ही पॉपुलर टैंक डिस्ट्रॉयर गेम का इस समय चल रहा है इस करंट मेटा में, क्योंकि दोस्तों ये टैंक डिस्ट्रॉयर के पास है काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें। पहली बात तो उसका आर्मर सॉलिड है, बहुत अच्छा नहीं है, एकदम टॉप लेवल का तो नहीं है, लेकिन फिर भी सॉलिड है काफ़ी। और साथ साथ दोस्तों इसका मोबिलिटी अच्छा है, गन एक नंबर है और ये टैंक डिस्ट्रॉयर बहुत ही पावरफुल परफॉर्म करता है। तो दोस्तों आइए बात कर लेते हैं इसी T one ten E four के हर एक स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो फिर देखिए दोस्तों एमिंग टाइम 5.5 सेकेंड है, जो कि आपको लग रहा होगा थोड़ा ज़्यादा है, बट ये उतना ज़्यादा नहीं है दोस्तों, आपको फील उतना नहीं कराएगा ये। उसके बाद दोस्तों ये डिस्पर्शन है हंड्रेड मीटर पर पॉइंट थ्री सेवन फोर, जो कि ज़्यादा है। हाँ मतलब मैं ये नहीं कहूँगा, ये थोड़ा सा ख़राब है यहाँ पे, लेकिन फिर भी ऐसा बहुत ख़राब नहीं है क्योंकि एक्यूरेट है ये गन, मतलब बहुत ज़्यादा मिस करता नहीं आर एन का अच्छा रहता है। डैमेज पर मिनट यहाँ पे देखिए दोस्तों अट्ठाईस सौ के करीब है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन अच्छा है टैंक डिस्ट्रॉयर के हिसाब से। फिर उसके बाद दोस्तों आर्मर पेनिट्रेशन 275 स्टैंडर्ड और साथ ही साथ प्रीमियम शेल के साथ 365 पे बैठता है, जो कि अच्छा माना जाएगा। बहुत अच्छा नहीं है लेकिन बहुत ख़राब भी नहीं है। एवरेज डैमेज की बात करें दोस्तों तो देखिए 640 एवरेज डैमेज और साथ ही साथ जो प्रीमियम शेल है उसके साथ यहाँ पे 545 हो जाता है। और गन डिप्रेशन जो है वो भी यहाँ पे 6 डिग्री, जो कि कम है डेफिनेटली, बट ठीक है, आपको काम थोड़ा बहुत तो चलाना पड़ेगा ना कहीं ना कहीं पे, तो फिर ये रहता है।
दोस्तों अब बात करें इसके इंजन की तो फिर देखिए मैक्सिमम स्पीड यहाँ पे 35 किलोमीटर पर आवर और जो एवरेज स्पीड है छब्बीस, यानी कि बहुत अच्छा है। एक टैंक डिस्ट्रॉयर जो कि इतना आर्मर कैरी करता है उसके लिए एक बहुत अच्छा स्पीड है। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ई फोर के बारे में और भी दिया हुआ है यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें जो कि आप चेक कर लेते हैं, चेक कर सकते हैं। देखिए आप देखिए मैं आपको मेन बात बताता हूँ कि अगले अपडेट में क्या चेंज होने वाला है जो कि टेन पॉइंट थ्री है। आप लोग सोच रहे होंगे कि टेन पॉइंट थ्री में क्या होने वाला है। तो फिर सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आ, कुछ बहुत बड़ा ऐसा मेजर चेंज नहीं होने वाला, सीधे सीधे बताता हूँ। मेजर चेंज कुछ ऐसा नहीं होने वाला है, सिंपल कुछ चीज़ें होंगी। पहली बात तो यहाँ पे जो शेल है यहाँ पे A P A P C R जो मैंने आपको बताया था जो वॉर गेमिंग हर टैंक के साथ कर ही रहा है उसको चेंज कर रहा है यहाँ पे। उसके बाद जो एक इंपॉर्टेंट है वो ये है कि टॉप स्पीड इसका बढ़ने वाला है। जी हाँ दोस्तों पैंतीस से ये होने वाला है थर्टी सेवन, तो फिर थर्टी सेवन होने के बाद ये टैंक और भी तेज़ एक्सेलरेट कर पाएगा, तो फिर काफ़ी अच्छा रहेगा ये। तो ये एक अच्छा चीज़ रहेगा, निकल के आएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे कुछ खास ऐसा चेंज नहीं आ रहा जो कि बहुत बड़ा बात करने वाला हो, तो फिर बस इतना ही था, मेनली आप समझ सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि ये टैंक आखिर क्यों अच्छा है, मैं क्यों कहूँगा कि आप इसको ग्राइंड करिए। अब यहाँ पे दोस्तों आपके पास एक और ऑप्शन भी रहता है, वो ये है कि आप या तो यहाँ पे T one ten E four खरीद सकते हैं या तो T one ten E three खरीद सकते हैं। अब ई थ्री के बारे में मैं सेपरेट वैसे वीडियो बना दूंगा अगर आप कहेंगे मुझसे तो, लेकिन ई थ्री दोस्तों बहुत ज़्यादा आर्मर कैरी करता है, मतलब कि समझ लीजिए ई फोर से बहुत ज़्यादा आर्मर कैरी करता है ई थ्री। और ई थ्री को बहुत अच्छा आप समझ सकते हैं कि आर्मर वाइज है। इसका गन भी सॉलिड है, बाकी गन वन सब सेम है इसमें, लेकिन इसका आर्मर बहुत अच्छा है और डेफिनेटली आर्मर अच्छा होगा तो मोबिलिटी इसका काफ़ी कम हो जाता है। यहाँ पे मोबिलिटी आप देख सकते हैं इस टैंक का जो कि काफ़ी कम रहता है, पैंतीस किलोमीटर दिखा रहा है, लेकिन कभी इतना जाता नहीं है क्योंकि एक्सेलरेशन इसका पावर टू वेट रेशियो कम है और एवरेज स्पीड भी सिर्फ बीस है, देख सकते हैं आप। तो फिर इतना तेज़ जाता ही नहीं है, तो इसका स्पीड डेफिनेटली कम है। तो आप लोग मुझसे पूछेंगे कि क्या आपको ई थ्री लेना चाहिए या तो ई फोर, तो मैं आपको लास्ट में बताता हूँ। पहले हम लोग चलते हैं दोस्तों यहाँ पे और बात कर लेते हैं आर्मर की। T one ten E four के आर्मर की पहले हम लोग बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये रहा T one ten E four जो कि हमारे सामने खड़ा हुआ है, और मैं इसको चेंज कर देता हूँ क्योंकि असल में पी सी वाले पे सेट हुआ है, तो मैं BLITZ वाले पे कर देता हूँ। ये थोड़ा देर में लोड हो जाएगा और फिर मैं यहाँ पे जाऊँगा और देखेंगे यहाँ पे हम टीयर टेन टैंक डिस्ट्रॉयर जो कि है अमेरिकन, और ये आ गया यहाँ पे ई फोर। तो देखिए दोस्तों ई फोर ये सामने खड़ा आपने, और ई फोर देख सकते हैं। पहली बात चीज़ सामने वाला प्लेट कितना ही ज़्यादा पावरफुल है, ये भी काफ़ी पावरफुल है, तीन सौ के ऊपर बैठता है। और ये सब ना क्योंकि एंगल पे है तो बाउंस आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि फ्रंट प्लेट के अपर प्लेट पे कोई आपको पेनिट्रेट नहीं कर पाएगा। उसके बाद दोस्तों लोअर प्लेट जो कि एक बड़ा डाउन साइड है। जी हाँ दोस्तों ये बड़ा डाउन साइड है क्योंकि ये काफ़ी बड़ा आप देख सकते हैं, काफ़ी मैसिव है, ये बड़ा सा है। और उसके साथ ही साथ ये जो नीचे का लोअर प्लेट है ना ये वीक भी है, आप देख सकते हैं दो सौ पचास, मतलब दो सौ पचास के ऊपर ये नहीं जाएगा, ये कुछ ऐसे ही सेट करता है। बट ये है कि ये थोड़ा सा अगर आप मान लीजिए एंगल वैंगल पर आएँ तो कभी कभार आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे क्योंकि ये एंगल पर रहेगा तो फिर थोड़ा ऐसा बनाया स्ट्रक्चर इसका गोल सा थोड़ा सा, तो फिर आपको बाउंसेस देखने को मिल सकते हैं। लेकिन हाँ अगर आप सीधे हैं डेफिनेटली लोग आपको पेनिट्रेट कर पाएंगे।
बाकी दोस्तों बात करें तो फिर कपूला। कपूला यहाँ पर 257 पे सेट करता है, कहीं कहीं 309 है और मतलब बेसिकली ये लगभग लगभग 250 के आसपास ही रहता है। तो फिर लोग आपको प्रीमियम शेल अगर लोड करते हैं वो तो आराम से पेनिट्रेट कर देंगे। अब नॉर्मल शेल से तो दिक्कत हो सकता है, कभी कभार बाउंसर्स भी मिल सकते हैं आपको, लेकिन प्रीमियम शेल का आप शेल से आराम से पेनिट्रेट हो जाएगा आपको। यहाँ पे चीक की बात करें तो फिर टू थ्री सिक्सटी सेवन जो कि काफ़ी पावरफुल है, लेकिन जो ये एकदम पास वाला एरिया है यहाँ पे भी लोग प्रीमियम शेल से पेनिट्रेट कर सकते हैं। और बाकी दोस्तों साइड में कुछ आर्मर नहीं है इसके। पीछे बात करें तो फिर ये एक डाउन साइड है कि यहाँ पे जो ये इंजन डेक है ना, देखिए सिर्फ फोर्टी नाइन थर्टी नाइन पे बैठता है। तो फिर लोग यहाँ पे ना हाईली एक्सप्लोजिव शेल बहुत शूट करते हैं, जिसका ये ऐसे निकला हुआ पार्ट है इंजन डेक का, इस पर भी लोग हाईली एक्सप्लोजिव शूट करते हैं और यहाँ पे पेनिट्रेट कर देते हैं आराम से। तो फिर हाँ आर्मर वाइज ये टैंक अच्छा है, लेकिन हाँ अगर एक बंदा जो कि अच्छा प्लेयर आपके सामने आ गया और वो जानता है कि आपकी ई ई फोर के उसको कैसे डील करना है, तो फिर वो आपको पेनिट्रेट ज़रूर कर लेगा। बट ये है कि आपके पास क्योंकि गन अच्छा है और आपके पास बड़ा शॉट है छः सौ पचास छः सौ चालीस का अल्फा डैमेज का, तो फिर आप डेफिनेटली वो चीज़ कंसिडर कर सकते हैं। अच्छा, बाकी इसका आर्मर उतना अच्छा नहीं है क्योंकि ई थ्री का आर्मर बहुत पावरफुल है। अब मैं ई थ्री का आर्मर इसमें नहीं दिखा रहा हूँ इस वीडियो में, अगर आप कहेंगे तो मैं अगला वीडियो इस पर बना देता हूँ, लेकिन ई थ्री का आर्मर डेफिनेटली इससे बहुत ज़्यादा, इससे दुगना आर्मर वो कैरी करता है। तो फिर और लेकिन इसमें जो दोस्तों देखिए ये एक इसका जो बेनिफिशियल बेनिफिट है वो ये है कि इसका जो ये है टैंक का जो टरेट है वो यहाँ पे 90 डिग्री घूम जाता है, तो 90 डिग्री काफ़ी अच्छा रहता है। और 90 डिग्री नहीं, हाँ 180 डिग्री पूरा घूम जाता है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, तो फिर 180 घूमता है, तो फिर ये काफ़ी अच्छा निकल के आ जाता है और आपको काफ़ी हेल्प कर देगा। क्योंकि टरेट मूव करना ना लोग आपको यहाँ पे पीछे से फ्लैंक नहीं कर पाएंगे या तो कुछ ऐसा काम नहीं कर पाएंगे, सर्कल नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों चलिए हम लोग बात कर लेते हैं इसी टैंक की एक गेम में चल के और देखते हैं गेम में ये टैंक कैसा परफॉर्म करता है और क्या आपको इसको एक बार फिर से लेना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे हमारे रिप्ले में और देखते हैं कि इस रिप्ले में ई फोर आखिर क्या कर पाता है। तो फिलहाल देख सकते हैं काशीला का मैप है और काशीला का मैप आप जानते हैं कि टैंक डिस्ट्रॉयर्स को काफ़ी सूट करता है। तो फिर डेफिनेटली यहाँ पे हमारा ई फोर, हमारा बंदा, हमारा दोस्त जो है वो यहाँ पे बैठ करके स्पॉट करने की कोशिश करेगा किसी एनिमी हैवी टैंक को, और अगर कोई आता है तो फिर डेफिनेटली आराम से एक शॉट ले लेगा। यहाँ पे F V two one five भी स्पॉट हुआ, जिसको एक बहुत ही अच्छा शॉट देखा आपने, एक बहुत ही अच्छा शॉट यहाँ पे हमारे दोस्त ने लिया। तो फिर ये शॉट देखा आपने कितना आसानी से उसने ले लिया, वो एमिंग सर्कल वो सब कुछ कितना ही यहाँ पे इसका हैंडलिंग जो है गन का बेसिकली यहाँ पे कितना एक्यूरेट फील होता है इसका गन। तो फिर ये चीज़ आप देख सकते हैं। अब यहाँ से वो आगे मूव कर रहा है और क्योंकि वो आर्मर कैरी करता है, क्योंकि ये एक ऐसा टैंक है जो कि आर्मर कैरी करता है, तो फिर डेफिनेटली आप इस टैंक के साथ एकदम फ्रंट लाइन पे नहीं, लेकिन हाँ मिड लाइन पे जाके पुश कर सकते हैं, जो कि हमारा दोस्त यहाँ पे कर रहा है। एनिमी ई हंड्रेड ने यहाँ पे शेरिडन को ख़त्म कर दिया है और आप मैप पे देख के समझ सकते हैं कि सारे हैवी टैंक दूसरे साइड चले गए हैं, जो कि है लाइट टैंक के साइड। तो फिर यहाँ पे एक मूव, एक डिसीज़न लेना पड़ेगा हमारे दोस्त को कि उसे जाना किधर है, क्या उसे इस तरफ जाना है या उस तरफ जाना है। तो फिर फ़िलहाल हमारा दोस्त यहाँ पे इस तरफ वेट कर रहा है फिर टू वन फाइव बी का, और क्योंकि उसकी सारी टीम भी इस तरफ है तो फिर डेफिनेटली वो अकेले उधर नहीं जाना चाहेगा। सामने वाला वीजर एक नंबर का नूब है, आप समझ सकते हैं देख करके ही, क्योंकि अगर वो हिल पे चढ़ा तो डेफिनेटली वो एक नूब है। एक 675 डैमेज का एक बढ़िया सा शॉट यहाँ पे लिया हमारे दोस्त ने, और देखा आपने गन एक बार फिर से कितना अच्छा फील हुआ। यहाँ पे उसको ज़्यादा एम भी नहीं करना पड़ा, और साथ ही साथ वो बड़ा अल्फ़ा, मज़ा आ जाता है वो बड़ा अल्फ़ा देख करके। अभी सामने है टू वन फाइव बी ऑक्टोपस, और हमारे दोस्तों पे शॉट लेना चाहता तो था, बट नहीं नहीं वो सही समय पे पीछे हट गया। अब हमारा दोस्त थोड़ा सा पुश कर रहा है क्योंकि उसकी टीम भी पूरी यहीं पर है, तो फिर वो थोड़ा सा एग्रेसिव हो सकता है। जैसा मैंने आपको बताया कि ये एक ऐसा टैंक है जो कि फ्रंट लाइन पर नहीं लेकिन मिड लाइन पे आप ज़रूर खेल सकते हैं। जैसा कि हमारे दोस्त इसमें आप देख सकते हैं मिड लाइन पे खेल रहा है, वो थोड़ा सा एग्रेसिव है लेकिन बिल्कुल ज़्यादा भी नहीं। अब स्टैंडर्ड भी सामने का पता नहीं क्या नूबड़ा है, बिल्कुल ही नूबड़ा है। आप किसी भी टैंक डिस्ट्रॉयर के सामने ऐसे खड़ा हो रहना चाहेंगे ही नहीं, यानी कि आप समझ सकते होंगे कि स्टैंडर्ड भी नूब है। और एक बहुत ही बढ़िया एची शेल जो कि हाईली एक्सप्लोसिव के साथ यहाँ पे 900 डैमेज ले लिया, बहुत ही बढ़िया शॉट था वो तो। अब ये टू वन फाइव भी पीछे जा रहा है, एक और highly explosive, oh shit oh shit oh shit. ये वाला शॉट मतलब कि थोड़ा सा आर एन जी का भी खेल था, क्योंकि वो जो आर एन जी था ना उसने साथ नहीं दिया। हल्के वैसे आप जानते होंगे डिस्पर्शन बहुत अच्छा नहीं है इस टैंक का, मैंने आपको बताया था, लेकिन हाँ आर एन जी साथ देता तो फिर वो उधर ना जाके इधर जा सकता था। अब वो स्टैंडर्ड बी का किस्मत एक बार फिर से ख़राब कि वो फिर से एक बार सामने ही आ गया रास्ते में। आ, लेकिन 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 सामने से आई थिंक हमारे दोस्त के ऊपर ई हंड्रेड ने शॉट लिया जो कि सात सौ का है, या तो वॉफल ने एक तो मैक्स रोल कर दिया होगा मे बी। तो फिर हाँ ये था। अभी हमारा दोस्त आधे हेल्थ पे बैठ गया यहाँ पे उस शॉट की वजह से, जो कि अनफॉर्चुनेट था डेफिनेटली। और उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा दोस्त ज़्यादा पुश नहीं कर रहा, उस तरफ नहीं गया अकेले, और वो इधर आकर के विजर्ड को ख़त्म करेगा अपने दो अपने टीममेट्स के साथ मिल करके। अभी यहाँ पे पुश कर रहा है हमारा दोस्त, और देखते क्या कर सकते हैं यहाँ पे। आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि जो उसका स्पीड है वो अच्छा है, लेकिन हाँ उतना अच्छा भी नहीं है। आप डेफिनेटली आर्मर कैरी करने वाले टैंक डिस्ट्रॉयर तो आप क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सामने देखिए ई फोर देखिए, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये। देखिए जो लोअर प्लेट, मैंने आपको लोअर प्लेट की बात बताई थी, लोअर प्लेट आप देख सकते हैं कितना बड़ा है और कितना इजी है पेनिट्रेट करने के लिए। ई फोर का ये एक प्रॉब्लम है जो कि ई थ्री के साथ भी है, मैं ये नहीं कहूँगा, लेकिन ई थ्री का कंपेरेटिवली थोड़ा और स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे एक बढ़िया सा मैक्स रोल 800 डैमेज का मिला हमारे दोस्त को, और सामने वाला ई फोर एफ के होने की वजह से लगभग लगभग ख़त्म ही है। एक और शॉट के साथ यहाँ पे ई फोर का खेल ख़त्म हो जाना चाहिए। चलिए कोई बात नहीं, हम जो हमारी टीम का ई सिक्स है ई सिक्स ही था ना? आ, हाँ ई सिक्स उसको ख़त्म करता है। अब उसी के साथ साथ यहाँ पे हमारे दोस्त वापस मुड़ रहा है क्योंकि एनमी टीम ज़रूर पीछे से ही आएगी हमारे दोस्त को पता भी है और एल टी वहाँ पर है जो कि हमारे एल टी से डील कर रहा है। और एल टी के पीछे हमारा दोस्त जा रहा है देखते हैं क्या हो सकता है यहाँ पे इस मैच में। एल टी को ख़त्म? जी हाँ एल टी को ख़त्म कर दिया हमारे दोस्त ने। और सामने है इस समय एनमी टीम का ई हंड्रेड ई हंड्रेड वहाँ पे है, बैठा हुआ और टू वर्सेस फोर सिचुएशन है तो वैसे, लेकिन अभी भी कुछ कह नहीं सकते हैं क्योंकि ई हंड्रेड के पास आप जानते हैं काफ़ी ज़्यादा हिट पॉइंट और काफ़ी बड़े अल्फ़ा गन है। बट क्योंकि यहाँ पे पीछे से हमारी टीम के बंदों ने वॉफल को ख़त्म कर दिया तो फिर अब तो ये आप समझ ही गए होंगे गारंटी विन ही है। तो फिर हाँ हमारे दोस्त यहाँ पे आप पुश करें क्योंकि अब ना पुश करने की कोई वजह ही नहीं है। अब वो आराम से जाकर के ई हंड्रेड को फार्म कर सकता है, वो मर गया तब भी कोई बात नहीं क्योंकि मैच तो वो ऑफकोर्स जीत ही गए हैं। तो फिर ई हंड्रेड स्पॉट होता है जो कि फुल हेल्थ है। ओ भाई फुल हेल्थ ई हंड्रेड मज़ा आ जाएगा हाँ दोस्त फार्म कर पाया तो। फाइव एटी थ्री का डैमेज जो कि थोड़ा सा लो रोल था बट कोई बात नहीं। यहाँ पे ई हंड्रेड को आप सभी लोग फार्म करेंगे। डेफिनेटली यहाँ पे मुझे लगता है ई हंड्रेड काफ़ी अनलक्की था कि उसको ऐसी टीम मिली क्योंकि उसने अच्छा परफॉर्म किया और उसकी टीम ही ऐसी थी मतलब देख सकते थे वी जेड और वहाँ पे स्टैंडर्ड भी कहाँ पे बैठे हुए थे, ऊपर हिल पे। तो यहाँ पे एक और बढ़िया सा शॉट जो कि ई हंड्रेड के वीक स्पॉट पे हमारे दोस्त ने ले लिया। और क्या ई हंड्रेड यहाँ पे हमारे दोस्त को पेंट्रेट कर पाएगा या कि या नहीं? शायद शायद नहीं, लेकिन वो ई हंड्रेड कपूला पे देखिए, कपूला पे वो एम कर रहा था और कपूला पे ही उसने प्रीमियम शॉट के साथ यहाँ पे शॉट लेकर के हमारे दोस्त का खेल ख़त्म कर दिया। तो ये था एक प्रॉब्लम जो कि जो कि T one ten E four को फेस करना पड़ता है। तो देखा दोस्तों आपने T one ten E four एक बहुत ही पावरफुल टैंक है। ज़रूर इसके पास कुछ वीक स्पॉट है, लेकिन इसका गन और इसका आर्मर बैलेंस कर देता है हर चीज़ को। तो फिर मैं आपको कह सकता हूँ कि ये एक बैलेंस टैंक डिस्ट्रॉयर है, जहाँ पे कि आपको फ्रंट लाइन में भी खेलने का मन करता है। मतलब कि आपको एक पेपर टैंक डिस्ट्रॉयर नहीं चाहिए, एक ऐसा टैंक डिस्ट्रॉयर चाहिए जो कि थोड़ा सा आर्मर कैरी करता हो, एक अच्छा गन कैरी करता हो और डिसेंट हो काफ़ी ज़्यादा। तो फिर आप ई फोर की तरफ़ डेफिनेटली जा सकते हैं। ई फोर बहुत पॉपुलर है भी इस समय करंट मेटा में, क्योंकि काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और आपको लगभग टीयर टेन के हर एक बैटल में एक आख ई फोर देखने को मिल ही जाता है। तो फिर इसीलिए T one ten E four इस समय इतना चल रहा है और अगले अपडेट में बहुत ज़्यादा चलने लगेगा और भी, क्योंकि इसको एच डी ग्राफिक्स भी मिलने वाले हैं, तो वो और शानदार लगेगा इसके ऊपर। तो दोस्तों बस यही वीडियो था आज ई फोर के ऊपर। I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी आपको ई थ्री के ऊपर भी कोई वीडियो देखना है T one ten E three के ऊपर, तो फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही था। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and see ya.